पांचवा दिन फिफ्थ डे वर्तमान काल प्रेजेंट टेंस अंग्रेजी भाषा में प्रेजेंट टेंस की क्रिया को चार रूपों में बांटा गया है। Ram studies first one Ram पढ़ता है। Two Ram is studying Ram पढ़ रहा है। Three Ram has studied Ram ने पढ़ लिया है। Four Ram has been studying since morning Ram सुबह से पढ़ रहा है। यहाँ पहले वाक्य में क्रिया वर्तमान काल की तो है, पर समय निश्चित नहीं है। राम स्टडीज राम पढ़ता है, परंतु ये पता नहीं कि कब से पढ़ता है। दूसरे वाक्य में वर्तमान काल की क्रिया चल रही है। राम is studying यानी राम इस समय पढ़ रहा है। तीसरे भेद में राम हैज़ स्टडीड राम ने पढ़ लिया है, अर्थात क्रिया पूरी हो चुकी है, पर उसे अधिक समय नहीं बीता। और चौथे भेद में Ram has been studying since morning अर्थात क्रिया एक निश्चित समय से चल रही है। इन्हें क्रमशः present indefinite, present continuous, present perfect और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस कहा जाता है। A does do.
Manish, क्या तुम अंग्रेज़ी पढ़ते हो?
Do you study English?
Shyamal, हाँ।
Yes, I do.
Manish, क्या लता तुम्हारे घर आती है?
Does Lata come to your house?
Shyamal, हाँ, वो कभी कभी आती है।
Yes, she comes sometimes.
Manish, क्या दूसरे मित्र भी तुम्हारे पास आते हैं?
Do other friends also come to you?
Shyamal, हाँ, वे भी आते हैं।
Yes, they do.
Manish, क्या तुम मुंबई रहते हो?
Do you stay in Mumbai?
Shyamal, नहीं, मैं कोलकाता रहता हूँ।
No, I stay in Kolkata. B. Is, are, am.
बाला, क्या यही पुस्तक तुम्हें चाहिए?
Is this the book you are looking for?
मधु, हाँ, यही पुस्तक मुझे चाहिए।
Yes, this is it.
बाला, क्या रीटा फ़िल्म देख रही है?
Is Rita watching a movie?
मधु, नहीं, वो वीडियो गेम खेल रही है।
No, she is playing a video game.
पृष्ठ 20।
बाला, क्या तुम अब बाज़ार नहीं जा रही हो?
Are you not going to market now?
मधु, नहीं।
No, I am not.
बाला, क्या तुम्हारे पिताजी सरकारी नौकरी करते हैं?
Is your father in government service?
मधु, नहीं, मेरे पिताजी व्यापारी हैं।
No, he is a businessman.
बाला, क्या तुम्हारा भाई किसी परीक्षा की तैयारी कर रहा है?
Is your brother preparing for some examination?
मधु, हाँ, वो आईएएस परीक्षा की तैयारी कर रहा है।
Yes, he is preparing for the IAS examination. C. Has, have.
Mohan, क्या तुमने राधा को कोई पत्र लिखा है?
Have you written any letter to Radha?
Bhanu, हाँ।
Yes, I have.
Mohan, क्या उसने तुम्हारे पत्र का उत्तर दिया है?
Has she replied to your letter?
Bhanu, नहीं।
No, she hasn't.
Mohan, क्या तुमने खाना खा लिया है?
Have you taken your meals?
Bhanu, नहीं, मैंने सुबह का नाश्ता काफ़ी भारी किया था।
No, I had a heavy breakfast in the morning.
Mohan, क्या तुम उसके घर गए थे?
Did you go to his place?
Bhanu, नहीं, अभी मुझको जाना है।
No, I have yet to go. D. Has been, have been.
Shyam Shyam, तुम सुबह से क्या कर रहे हो?
What have you been doing since morning?
Gopal, ये किताब पढ़ रहा हूँ।
I have been reading this book.
Shyam, क्या कल से यहाँ भी बरसात हो रही है?
Has it been raining here also since yesterday?
Gopal, हाँ, हो तो रही है, पर रुक रुक कर।
Yes, it has been, but not continuously.
Shyam, क्या पानी काफ़ी देर से उबल रहा है?
Has the water been boiling for long?
Gopal, नहीं, अभी थोड़ी देर से ही उबल रहा है।
No, it has been boiling only for a little time.
हम इस घर में दस वर्षों से रह रहे हैं।
We have been living in this house for ten years.
वह पिछली जनवरी से एक नए प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है।
He has been working on a new project since January.
पृष्ठ 21।
याद रखें, रिमेंबर, इन वाक्यों को ध्यान से सुनिए। One, you are writing a letter. तुम पत्र लिख रहे हो।
Two you have written a letter तुम पत्र लिख चुके हो। ये दोनों सकारात्मक यानी कि अफर्मेटिव वाक्य हैं। A F F I R M A T I V E affirmative इनको नकारात्मक यानी कि negative N E G A T I V E negative तथा प्रश्नात्मक interrogative I N T E R R O G A T I V E interrogative वाक्यों में इस प्रकार बदला जा सकता है। नकारात्मक यानी कि negative. One you are not writing a letter. प्रश्नात्मक interrogative are you writing a letter? Question mark. Two you have not written a letter. नकारात्मक नेगेटिव। प्रश्नात्मक interrogative have you written a letter? Question mark. आपने देखा कि सकारात्मक वाक्यों को नकारात्मक वाक्य बनाने के लिए सहायक क्रिया आर, हैव के बाद नॉट जोड़ना पड़ता है N O T not not जोड़ना पड़ता है। इसी तरह प्रश्नात्मक वाक्यों में सहायक क्रियाएँ आर, हैव वाक्य के शुरू में आ गई हैं। इससे हमने सीखा कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस तथा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में सकारात्मक से नकारात्मक तथा प्रश्नात्मक वाक्य आसानी से बनाए जा सकते हैं। अब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के उदाहरण लीजिए। One you write a letter तुम पत्र लिखते हो। टू आई रीड इंग्लिश मैं अंग्रेज़ी पढ़ता हूँ। अब इनके नकारात्मक तथा प्रश्नात्मक वाक्य सुनिए। नकारात्मक negative. One you do not write a letter. प्रश्नात्मक interrogative do you write a letter? Question mark. Two I do not read English. नकारात्मक नेगेटिव। प्रश्नात्मक interrogative do I read English? Question mark. इस टेंस में डू या डज जोड़ा जाता है। डी ओ डू या D O E S does. तभी नकारात्मक या प्रश्नात्मक वाक्य बनते हैं। डू का प्रयोग बहुवचन कर्ता के साथ और डज का प्रयोग एक वचन कर्ता के साथ होता है। पर आई तथा वाई ओ यू यू दोनों के साथ डू का ही प्रयोग होता है, डज का कभी भी नहीं।
पृष्ठ बाईस।